हेलो फ्रेंट्स में संतुस और स्वागत है आपको ऑनलाइन टेक सपोर यूटूब चैनल में फ्रेंट्स अगर आप कोडूलर में अप्लिकेशन डेवलोप करते हो तो यह वीडियो आपके लिए होगा जब आप कोडूलर में अप्लिकेशन बनाने के बाद एक्सपोर्ट करते हो और अप्लिकेशन ओपन होने के बाद आपका मोबाल में एक एरर सो करता है एक्सन रिक्वार्ड योर आप हजनद बिन अप्रोब टू सर्वार्ड तो फ्रेंट्स यह वाला इसू क्यों बता है आज हम इस टप्रिकेशन पर बात करेंगे आज मैं इसका 100% सलुशन बता दूँगा इसलिए वीडियो को बिना स्किप करते हुए लास्ता देखते रही है अगर आप स्किप कर देंगे तो आपको बाद में समझ में नहीं आएगा एप्लिकेशन डेवलोप्मेंट का सारे प्रॉब्लेम सलुशन का वीडियो इस चैनल में मिलता रहेगा इसलिए हमारे चैनल को सस्क्राइब कर लिजिए और बेल आइकन को भी जरुर दबा लिजिए लाटेस्ट अप्डेट सबसे बेले पाने के लिए और उसके साथ हमारे वीडियो को भी लाइक करते हैं यार वीडियो बनाने के लिए बहुत मेहनत करना पुरता है फ्रेंड्स कोडूलर में नया रूल अपडेट हो चुका है और इसी रूल के हिसाब से आपको एप्लिकेशन डेवलोप्मेंट करना पड़ेगा एप्लिकेशन बनाने के बादे जब मोबल में ओपन करते हैं तो आपके पास एरर मेशेज शो करता है और आपका ads भी शो नहीं करता है इसका मतलब आपका एप्लिकेशन में ads से service अक्टिव नहीं क्या गया है finally मैं आपको एक application का project खोल कर बता देता हूँ आपको इस problem के लिए क्या करना पड़ेगा इस project में सिर्फ ही मैं दो ads यूज कर रखा हूँ और इसका जो text mode है मैं disable कर रखा हूँ दोनो ads का अगर आप आपका application में text mode disable करके application बनाते हो तो export होने के बाद जब application को mobile में open करेंगे तो आपका mobile में इसे ही error message show करेगा किसलिए आपका addmov.add का text mode को enable कर दीजिए text mode enable करने के बाद आपका application में यह बला error show नहीं करेगा अगर आप चाहते हैं कि text mode को disable करके आपका application में ads show करवाने के लिए तो पहले ads unit id का text mode को disable कर दीजिए और codular का home page open कर दीजिए open करने के बाद modules next creator next ads panel उसके उपर click करिए ads panel open होने के बाद यह जो page है आपके सामने खुल जाएगा यह page का link भी में निचे description box में दे दूँगा आप वहां से भी check कर सकते हैं यह देखिए यह मेरा chair application है चार application से एक application को approve मिल चुका है और एक pending में पड़ा है और दो application जो है उसमें से एक application को आज में approve करके आपको दिखाऊंगा फाइनल यह जो application है इसके side में request approval लिखा गया है तो इसके उपर click करिए आप भी आपका application को इस तरह open करिए अभी यह पूछ रहा है कि क्या आपका application गूगल प्ले स्टोर में publish है अगर yes करके next करेंगे तो यह आपको बुलेगा आपका application में add से automatic show करेगा अपर लेने का कोई ज़रूरी नहीं है लेकिन आप तो अभी application बना रहे हो इसलिए no के उपर click करिए उसके बाद अगर आपका application यह अर्णिंग application है या order कोई application है तो इसके उपर click करिए अगर नहीं है तो इसके उपर click not करिए finally next के उपर click करिए क्लिक करने के बाद यह आपको बोलेगा आपका application के बारे में थोड़ा बहुत कुछ लेखने के लिए आपका जो application में जो भी है थोड़ा बहुत कुछ लेख दीजिए यहां पर minimum यहां पर 800 character होना चाहिए एड़ाइशो character से अगर कम हो जाएगा तो error message शो करेगा आप simply यहा चार घंटे के अंदर और तीन से चार घंटे के अंदर एड़ का अप्रूब मिल जाएगा इनके से अप्रूब नहीं मिलता है तो आप फिर से request करिए अगर इसके उपर कोई doubt है तो निचे comment box में लेख दीजिए मैं उसका answer दे दूंगा और एक trick में आपको बता देता हम उस text mode on करके application बना लिजिए application export करने को वाद उसको google play store में publish कर दीजिए और एक दिन के बाद addmob open कर लिजिए addmob open करके add app के उपर click करिए जब आप इसके उपर click करेंगे तो यह पुछेगा आपको क्या आपका application google play store में publish है अब तो पहले publish कर रखें finally yes के उपर click करिए जब yes के click करेंगे यह आपका application का नाम पुछेगा अब आपका application का नाम डाल कर यहां पर search कर लिजिए जब आपका application मिल जाएगा उसको google play के साथ link कर दीजिए और उसके साथ add unit ID भी बना दीजिए और आपको पता नहीं है कि किस तरह google play के साथ addmob को link किया जाता है इसके उपर एक separate video बना गया है आप उपर आई बटन को पर क्लिक करके वो वीडियो को देख सकते हैं add unit ID बनने के बाद codular में आपका application का project को खुल दीजिए पेले और उसमें add unit ID को लगा कर application को export कर लिजिए जब application export हो जाएगा उसको google play में update कर लिजिए तीन से चार घंट के अंदर आपका application मे एड़ से सो करने लगेगा तो मुझे उम्मीद है कि आपको पता चल गया होगा किस तरह एड़ रिक्वेस्ट को एप्रूब किया जाता है वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक और सेयर कर दीजिएगा और हमारी चैनल को subscribe कर लिजिएगा फिर मिलते हैं किसी नय वी Сबनेवा भीजिए ज अच्छा लगेजिए अघव सेयरे को